C I E T N C E R T के ज़रिए पेश है तीसरी जमात के लिए उर्दू की समई दरसी किताब, Sitar.
सबक एक, हमद, सफ़ा एक। ए दो जहाँ के वाली, ए गुलशनों के माली, हर चीज़ से है ज़ाहिर, हिकमत तेरी निराली। तेरे ही फैज़ से है सरसब्ज डाली डाली, Patto में तेरी रंगत, Pholo में तेरी लाली। सफ़ा दो, तूने हमें बनाया और सोचना सिखाया, हर शय में हमने देखा तेरे करम का साया, जिस रास्ते में ढूंढा तेरा Nishan पाया। खालिक है तू खुदाया, मालिक है तू खुदाया, सारा है काम तेरा, Pyara है Naam तेरा। शायर हफीज जालंधरी। सफ़ा तीन, मश्क। पढ़िए और समझिए। हमद, खुदा की तारीफ़, खुदा की तारीफ़ में कही जाने वाली नज्म। जहाँ, दुनिया, वाली, मालिक, गुलशन, बाग, हिकमत, दानाई, अक्लमंदी, अंदाज, फैज़, फ़ायदा, भलाई, सरसब्ज, हरा भरा, शय, चीज़, करम, मेहरबानी, खालिक, बनाने वाला। सोचिए और बताइए। एक, दोनों जहाँ का वाली कौन है? खाली जगह, सफ़ा चार। दो, खुदा ने हमें क्या सिखाया है? खाली जगह। तीन, इस नज्म में खुदा के लिए कौन कौन से अल्फाज आए हैं? खाली जगह। चार, किन किन चीज़ों में आपने खुदा की निशानी देखी या महसूस की है? खाली जगह। पाँच, आप अपनी ज़बान में खुदा के लिए कौन कौन से अल्फाज इस्तेमाल कर सकते हैं? खाली जगह। मिसरे मुकम्मल कीजिए। हर चीज़ से है ज़ाहिर, खाली जगह। तेरे ही फैज़ से है, खाली जगह। खाली जगह और सोचना सिखाया। जिस रास्ते में ढूंढा, खाली जगह। खाली जगह, Pyara है Naam तेरा। सफ़ा पाँच। दिए हुए अल्फाज को उलटकर मिसाल के मुताबिक नया लफ्ज बनाइए। मिसाल, सर बराबर रस, Naam बराबर खाली जगह, ए बराबर खाली जगह, हर बराबर खाली जगह, मालिक बराबर खाली जगह।
दिए गए अल्फाज के आखिरी हर्फ को हटाकर नया लफ्ज बनाइए और बुलंद आवाज से पढ़िए। हिकमत बराबर है हुक्म। रंगत खाली जगह, सब्ज खाली जगह, तेरी खाली जगह, Pyara खाली जगह। सफ़ा छः। बुलंद आवाज से पढ़िए और खुश खत लिखिए। फैज़ खाली जगह, खालिक खाली जगह, Nishan खाली जगह, फूलों खाली जगह, गुलशनों खाली जगह। हम आवाज़ लफ्ज़ों के जोड़ मिलाइए। दाईं तरफ़ दिए गए अल्फाज। अलिफ, खुदाया, लाली, सारा, काम। बाईं तरफ़ दिए गए अल्फाज। बे, Daali, Pyara, Naam, सिखाया। सफ़ा सात। दिए गए लफ्ज़ों के हुरूफ मिसाल के मुताबिक अलग अलग करके लिखिए। मिसाल, हिकमत बराबर है हे, काफ, मीम, ते। फैज़, खाली जगह, Nishan, खाली जगह, खालिक, खाली जगह, गुलशनों, खाली जगह। कीजिए। खुदा ने हमें बेशुमार नेमतें अता की हैं। इनमें से चंद नेमतों को लिखिए। असातिज़ा के लिए हिदायात। हम्द को मुनासिब लबो लहजा और आहंग के साथ सुनाया जाए। बच्चों को बुलंद आवाज़ से नज्म पढ़ने का मौका दें। सफ़ा आठ, रंग भरिए। इस सफ़े पर एक दरख्त दिखाया गया है। इसमें रंग भरिए। लतीफ़ा या चुटकुला। बाप बेटे से, बेटा तुमने नाना के खत का जवाब क्यों नहीं दिया? बेटा, अब्बू आपने ही तो कहा था कि बड़ों को जवाब नहीं दिया करते।
अभी आप सुन रहे थे तीसरी जमात की उर्दू की समई दरसी किताब Sitar. समई रिकॉर्डिस्ट मयंक कुमार, समई फनकार सुम्बुल शकील और फरहान अली नकवी, हिदायत और तख्लीक कार विमलेश चौधरी। ये किताब C I E T N C E R T New Delhi, Bharat के ज़रिए पेश की गई।